Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 26th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 26 January 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है, एस्टोनिया को काफ़ी चर्चा में है तो इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2008 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है, क्या बोलता है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के समय में इन चारों में से कौन से एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने फ्री इंडियन लीगन नाम की एक आर्मी को खड़ा किया था? Option A Lal Hardayal, option B Rash Behari Bose, option C Subhash Chandra Bose या फिर ऑप्शन डी वी डी सावरकर। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बाकी थंबनेल वाले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, पीछे से आपको पता होगा एक वॉइस आ रहा होगा, बहुत ज़्यादा आ रहा है वो। तो यार मैं घर पे आया हुआ था और पीछे पड़ोस में चल रहा है कीर्तन, तो इस वजह से यहाँ पर बैकग्राउंड वॉइस जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। हालांकि यहाँ पे मैंने बहुत कोशिश की है उस वॉइस को कम करने की और काफ़ी हद तक यहाँ पे कम कर दी है, वरना तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ आ रहा था। लगभग मैं यहाँ पर इस वीडियो को मतलब थोड़ा थोड़ा वीडियो रिकॉर्ड कर करके देखा है, पचासवीं साठवीं बार यहाँ पे इसको मैं देख रहा हूँ और अभी काफ़ी कम हो चुका है पहले के मुकाबले। तो कोई बात नहीं यार, आज थोड़ा सा कॉपरेट कर लेना, जो पीछे वॉइस आ रहा है ये पूरा पूरे वीडियो में रहने वाला है मेरे ख्याल से, क्योंकि कीर्तन पूरे दिन चलने वाला है। तो मैंने कोशिश किया था थोड़ा सा वेट कर सकें, लेकिन यहाँ पर ऐसा हो नहीं पाया यार, मैं वेट नहीं कर पाया क्योंकि पूरा दिन चलेगा तो पता नहीं फिर वीडियो कब अपलोड होगा। तो इस वजह से थोड़ा बहुत जितना मैनेज हो पाया है उतना मैनेज कर लिया गया है। आप प्लीज़ थोड़ा सा कोऑपरेट कर लेना यार आज आज के लिए, ठीक है ना। आगे आते हैं। बाकी तो पहले आप सभी लोगों को हैप्पी रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
और आज का जो थंबनेल वाला आर्टिकल है थोड़ा सा रेलिवेंट है और एग्जामिनेशन में आपसे सवाल भी बन सकता है। कहोगे सर आप थंबनेल कैसा ले आते हो, है ना, <laughs> थोड़ा सा अट्रैक्टिव सा। तो ऐसे आर्टिकल पब्लिश होते रहते हैं, आपको मैं न्यूज़ आर्टिकल दिखाता रहता हूँ, है ना। चलो यहाँ पे क्या बात की जा रही है, नर्मदा वैली जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है, यहाँ पर डायनासोर के अंडे और घोंसले मिले हैं, ठीक है ना, जिसको लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है पिछले तीन चार दिनों से। बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल इसके ऊपर पब्लिश हो चुके हैं। तो आपको यहाँ पे मैं उस डायनासोर के बारे में बताऊंगा जो है टाइटेनोसॉरस, ठीक है। इसके बारे में आपको पता भी होना चाहिए क्योंकि एग्जामिनेशन के लिए थोड़ा सा रेलिवेंट है। अब मैं आपको थोड़े सोर्सेज दिखा देता हूँ। देखो कितनी ज़्यादा यहाँ पर चर्चा इसके बारे में की जा रही है। Dinosaur nest cluster with 256 eggs discovered in Narmada valley. फिर ये आर्टिकल The Hindu ने भी कवर किया था आज से तीन दिन पहले। Palaeontologist find rare dinosaur nest in Narmada valley, ठीक है ना। The Hindu वाला आर्टिकल आपके साथ मैं अभी डिस्कस करूंगा। फिर ऐसे और भी ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल यहाँ पर आप लोग लगातार देख पा रहे होंगे। तो ये तो समझ लिया कि हाँ, हमने काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है ये आर्टिकल और उसके बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है। तो यहाँ पे The Hindu ने इसको डिटेल से कवर किया था। ये जो एग्स हैं कहाँ पे मिले हैं, मध्य प्रदेश के अंदर नर्मदा घाटी में यहाँ पर ये अंडे मिले हैं, घोंसले मिले हैं। उसके ऊपर रिसर्चेस की जा रही है। रिसर्च करके हम क्या-क्या और पता लगा सकते हैं वो भी बातें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। आर्टिकल के अंदर ये बताया गया कि जो ये अंडे पाए गए हैं ना, ये एक हर्बीवोरस टाइटेनोसॉरस के हैं, ठीक है ना। यानी कि एक ऐसा डायनासोर, डायनासोर की प्रजाति यहाँ पे अलग अलग है, आपको पता है, उसमें एक टाइटेनोसॉरस भी आता है जिसकी गर्दन बहुत ज़्यादा लंबा होती है और वो जो टाइटेनोसॉरस है ये हर्बीवोरस होता है, यानी कि पेड़ पौधे खाने वाला होता है। तो ये जो डायनासोर है इसी के यहाँ पर ये जो अंडे हैं वो पाए गए हैं या कह सकते हो डिस्कवर करे गए हैं। तो जितने भी रिसर्चर्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के हैं, Indian Institute of Science Education Research के यहाँ पे रिसर्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, इन सब ने यहाँ पर ये डिस्कवरी की है। और पता है इन अंडों में एक बहुत खास बात देखने को मिली है। वो खास बात क्या है? वो ये वाले एग्स हैं, एग्स इन एग्स हैं ये, यानी कि अंडे के अंदर अंडा भी आपको देखने को मिलेगा। ये खास बात है। कुछ अंडे के अंदर पता लगाया गया है कि अंडे के अंदर एक और छोटा सा अंडा है। दूसरा यहाँ पर एक अंडे के अंदर दो दो यॉक्स हैं, ठीक है ना। यॉक जो होता है ना पीला पीला जो आपने देखा होगा अंडे के अंदर, तो कुछ अंडे के अंदर दो दो यॉक मिले हैं। अच्छा ऐसा होता है क्या? हाँ, जो बर्ड्स होती हैं ना, बर्ड्स के अंडे में दो दो यॉक मिलते हैं। तो बर्ड्स के साथ में सिमिलैरिटी कहीं ना कहीं इन अंडों की नज़र आती है, इन डायनासोर की नज़र आती है। लेकिन एक अंडे के अंदर दूसरा अंडा, अलग अलग शेल्स वाले अंडे मिल रहे हैं, ऐसा यहाँ पे पहले नहीं हुआ है। तो ये चीज़ थोड़ी सी रेयर है, इसके ऊपर रिसर्च की जा रही है, ठीक है। तो अब इससे हम क्या क्या पता लगा सकते हैं, काफ़ी कुछ पता लगा सकते हैं। जैसे मैंने ये बताया कि एक अंडे के अंदर दो दो यॉक्स भी मिले हैं और ऐसा बर्ड्स में देखा जाता है, चिड़ियों में देखा जाता है, उनके अंडों में दो दो यॉक मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो बर्ड्स की प्रजातियाँ हैं उनसे हम इनको लिंक कर सकते हैं। वहाँ पे बर्ड्स और इन टाइटेनोसॉरस के बीच में सिमिलैरिटीज़ को थोड़ा सा और रिसर्च कर सकते हैं। उसके अलावा जो ये अंडे हैं ना, इनके ऊपर का जो शेल है ना, इसके बारे में रिसर्च कर सकते हैं। इससे इस किस किस चीज़ से बना हुआ है, इसके अकॉर्डिंग पता लगा सकते हैं टाइटेनोसॉरस यहाँ पे क्या खाया करता था, कितना पानी पिया करता था, ये सारी रिसर्चेस यहाँ पर की जा सकती हैं। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा रेलिवेंट होने वाला है हमारे लिए।
आप थोड़ा बात करेंगे टाइटेनोसॉरस के बारे में। टाइटेनोसॉरस बेसिकली आपको इस प्रकार से ये वाले डायनासोर देखने को मिलेंगे जिनकी गर्दन बहुत लंबी हुआ करती थी और पूंछ भी बहुत लंबी हुआ करती थी। ये भी आप एक पिक्चर देख पा रहे होंगे और ये भी एक पिक्चर देख पा रहे होंगे। ये क्लियर पिक्चर आपको नजर आएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इन टाइटेनोसॉरस की जो है गर्दन कितनी ज़्यादा लंबी है और ऐसे यहाँ पर आपको पूंछ भी देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा लंबी है। अब इन टाइटेनोसॉरस के बारे में आपको दो चार बातें बता रहा हूँ, चाहो तो यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हो, वैसे पीडीएफ के अंदर भी वो प्रोवाइड करवा दूंगा। नंबर वन जो फैक्ट है टाइटेनोसॉरस के बारे में वो यह है कि ये लोग सॉरोपॉड ग्रुप को बिलोंग, बिलोंग करते हैं। यानी कि आपको पता होगा डायनासोर में अलग अलग ग्रुप्स होते हैं, तो एक सॉरोपॉड नाम का ग्रुप है, उसी ग्रुप को यहाँ पर ये वाले डायनासोर बिलोंग करते हैं। सॉरोपॉड ग्रुप क्या है ना, एक बहुत बड़ा ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत बड़े बड़े साइज़ के डायनासोर होते हैं इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर में, और सब के सब प्लांट ईटिंग होते हैं, यानी कि पेड़ पौधे खाने वाले यहाँ पर ये डायनासोर होते हैं। इनकी गर्दन काफ़ी लंबी होती है और पूंछ काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। हाल ही में यहाँ पे हमने एक ऐसे डायनासोर और डिस्कवर किया था, लगभग 20 मीटर का यहाँ पर ज़ेपेटो को डिस्कवर किया गया था, लेकिन बहुत पहले डिस्कवर किया गया था 2014 में अर्जेंटीना के अंदर में। ऐसे हम लोग को लगातार डिस्कवरीज जो है वो मिलती रही हैं, काफ़ी कुछ हम लोगों ने रिसर्च यहाँ पर किया है। दूसरा यहाँ पर ये बोला जा रहा है ये जो डायनासोर है ये क्रिटेशियस पीरियड को बिलोंग कर रहे हैं। आज से लगभग यहाँ पर 140 मिलियन ईयर्स पहले यहाँ पर इनका एग्जिस्टेंस देखने को मिला करता था, उस समय पर यहाँ पर ये रहा करते होंगे, ऐसी बात यहाँ पर आपको आर्टिकल्स के अंदर देखने को मिलेंगी, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। नाउ आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है, कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको बहुत काम देने वाली है। इस आर्टिकल को जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी से आप लिंक कर पाओगे। देखो आज यहाँ पे रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन किया जा रहा है। ये कौन सा रिपब्लिक डे है? सेवेंटी फोर्थ, चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस का सेलिब्रेशन आज हम कर रहे हैं। और इस दिन हमारी जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने ये बताया है, इंडिया के बारे में कुछ बातें बोली हैं। देखो इंडिया यहाँ पर एक ऐसा कंट्री आपको देखने को मिलेगा, इंडिया एक ऐसी डेमोक्रेसी है या ऐसा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक देश आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर ढेर सारे रिलीजन्स रह रहे हैं, ढेर सारे रिलीजन्स के लोग आपको देखने को मिलेंगे। दूसरा यहाँ पे काफ़ी सारी भाषाएँ बोली जाती हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये आप देखोगे तो चीज़ें ऐसी लगती हैं कि ये चीज़ें डिवाइड कर देंगे, लेकिन इंडिया के अंदर ये चीज़ इंडिया की एक खूबसूरती है कि इतने सारे रिलीजन होने के बावजूद भी, इतनी सारी भाषाएं होने के बावजूद भी हम लोग साथ में मिलकर एक यूनाइटेड पोजीशन में रहते हैं। तो ये चीज़ें हमें कभी डिवाइड नहीं करती, यही चीज़ें हम लोग को यहाँ पे साथ में जोड़ती हैं, ऐसी बात यहाँ पे हमारी प्रेसिडेंट ने बताई है। साथ ही साथ में इन्होंने ये बोला है ये ढेर सारे रिलीजन, ढेर सारी भाषाएं भारत के लिए इंपॉर्टेंट है, भारत को एक साथ यहाँ पर जोड़कर रखती हैं। दूसरी चीज़ प्रेसिडेंट ने तारीफ़ें की हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स की, जो हमारे संविधान निर्माता हैं, जिन्होंने संविधान को बनाया है, उनकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ की गई है। उन्होंने यहाँ पर बोला है कि उन्होंने इस प्रकार से संविधान को बनाया कि जिसके बेसिस पर इंडिया का ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन तरीके से हुआ है। भारत एक पुअर नेशन से एक कॉन्फिडेंट नेशन बन चुका है। एक पुअर कंट्री हुआ करता था, लेकिन यहाँ पे हमारे संविधान ने इस प्रकार से इंडिया को आगे डेवलप किया है, आगे ट्रांसफॉर्म किया है कि इंडिया आज के समय पर एक कॉन्फिडेंट कंट्री की तरह देखने को मिलता है। तो ये बात यहाँ पर प्रेसिडेंट की साइड से मेंशन की गई है। I hope आपको ये बातें क्लियर हो चुकी हैं। अब करना क्या है, इस पूरे आर्टिकल में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर थोड़ा जोर दिया गया है और कॉन्स्टिट्यूशन का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे जिसके बेसिस पर हम ये 26 जनवरी का सेलिब्रेशन करते हैं वो क्या रोल है, आओ मैं आपको थोड़ा उसके बारे में समझाता हूँ और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कुछ रेलिवेंट बातें कवर करेंगे। ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे जितने भी फैक्ट्स हैं वो आपको सभी एग्जामिनेशन के अंदर हेल्प करेंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में सबसे पहली लाइन और बहुत रेलिवेंट लाइन ये आपके दिमाग में हमेशा बैठी हुई होनी चाहिए। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास या कह लो 26 ऑफ नवंबर 1949, ये वो दिन था जब भारत का संविधान यानी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो बनकर तैयार हो गया था और हमने यहाँ पर इसको अपनाया था। अब होता यह है कि 26 नवंबर 1949 को हम अपने देश में संविधान दिवस यानी कॉन्स्टिट्यूशन डे या कानून दिवस के तौर पर भी उसको मनाते हैं। लेकिन अब आपको ध्यान रखना है, ये तो मैंने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की बात बताई कि जब भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था। इसके ठीक दो महीने बाद यानी 26 जनवरी 1950 में होता यह है कि यह संविधान देश में लागू हो जाता है। ध्यान रखना, इसके दो महीने बाद 26 जनवरी 1950 को देश में यह संविधान लागू हो जाता है और इसी वजह से 26 जनवरी को हम लोग इंडिया को पूर्ण गणतंत्र घोषित कर देते हैं और उसी के बेसिस पर आप देख पाओगे हम लोग 26 जनवरी को हमेशा जो हमारा रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस है, हम उसको सेलिब्रेट करते हैं। आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ पे ज़रूर से अपने माइंड में आपको बैठाकर रखना है। आगे आते हैं, आपको ये गणतंत्र दिवस के बारे में समझ में आया, 26 जनवरी 1950 का क्या रोल है, क्या हुआ था इस दिन, वो आपको समझ में आया और इसी वजह से हम लोग यहाँ पर रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन कर रहे हैं, ये भी आपको समझ में आया। अब बात यह है कि जो हमारा संविधान है वो कैसे बना था, क्योंकि यहाँ पे संविधान का मेन रोल है तो संविधान के बारे में की फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। देखो 1934, 1934 की बात है, जो एम एन रॉय जी थे, इन्होंने सबसे पहली बार एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आइडिया रखा कि भाई एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाए, उसके अंदर कुछ लोग होंगे, वो सब मिलकर हमारे संविधान को बनाएंगे। तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 के अंडर में कुछ इलेक्शंस वगैरह किए जाते हैं और उन इलेक्शंस के बेसिस पर एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को तैयार किया जाता है। अब होता यह है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो भारत का संविधान है, इस पूरे भारत के संविधान को ही इस असेंबली ने ही बनाया था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया था। तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया थी ना, इन्होंने लगभग तेरह अलग अलग कमिटीज़ को अपॉइंट किया, तेरह अलग अलग समितियां बना दी और उन तेरह कमिटियों को अलग अलग काम दे दिया गया, अलग अलग टास्क दे दिए गए हमारे संविधान से रिलेटेड कि आप संविधान में ये काम करोगे, आप संविधान में ये काम करोगे। तो इस प्रकार की अलग अलग तेरह कमेटी बनाई गई थी। तो एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है, लेकिन कभी भी इन तेरह कमेटी के बारे में पूरा नहीं पढ़ना है आपको, इन तेरह में से केवल आठ मेजर कमिटीज़ के बारे में पढ़ना होता है। तो देखो इन तेरह कमिटीज़ में से होता यहाँ पर यह है कि आठ तो हमारी बड़ी बड़ी कमिटीज़ बनाई गई और बाकी जो है वो छोटी छोटी कमिटीज़ थी और इनको अलग अलग काम सौंप दिया गया हमारे संविधान को बनाने के लिए। अब यहाँ पे अगर हम लिस्ट को देखें, इनमें से सबसे बड़ी बड़ी कमिटीज़ कौन सी थी, तो पहली थी ड्राफ्टिंग कमेटी। ड्राफ्टिंग कमेटी जिसको हेड कर रहे थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। फिर उसके बाद दूसरी कमेटी सबसे बड़ी यूनियन पावर कमेटी, इसको हेड कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू जी।
फिर यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, इसको जवाहरलाल नेहरू जी हेड कर रहे थे। देन प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी, इसको वल्लभ भाई पटेल जी हेड कर रहे थे। देन उसके बाद में advisory committee on fundamental rights, minorities and tribal and excluded areas, Vallabh Bhai Patel ji यहाँ पर इसको हेड कर रहे थे। Then rules of procedure committee, इसको राजेंद्र प्रसाद जी हेड कर रहे थे। इस प्रकार से यहाँ पर एक स्टेट्स कमेटी भी आपको देखने को मिलेगी, इसको जवाहरलाल नेहरू जी हेड कर रहे थे। देन आपको यहाँ पर स्टीयरिंग कमेटी देखने को मिलेगी, इसको राजेंद्र प्रसाद जी हेड कर रहे थे। तो ये अलग अलग कमिटीज़ के बारे में बताया, इसको कौन हेड कर रहा था ये भी मैंने आप लोगों को इसके बारे में बता दिया है। ठीक है, ये कुछ मेजर कमिटीज़ हैं। अब इनको यहाँ पे अलग अलग टास्क दिए गए थे संविधान से रिलेटेड। अब उसके बाद यहाँ पर आपको पता होना चाहिए संविधान के कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। जैसे जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, इसका एक सबसे बड़ा फीचर है federal system with unitary features. अब ये क्या है समझते हैं। फेडरल सिस्टम के बारे में आपने पढ़ा होगा, फेडरलिज्म काफ़ी बार मैंने आपको पढ़ा रखा है। फेडरलिज्म के अंदर एक मतलब यहाँ पर यह है ना कि जो हमारी केंद्र सरकार है, हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और जो स्टेट गवर्नमेंट है, ये दोनों साथ में मिलकर काम करें। दोनों की यहाँ पर थोड़ी पावर्स अलग हैं, लेकिन दोनों साथ में मिलकर काम करें, एक साथ जुट कर काम करें। तो ये हमारा फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट है। लेकिन इसी फेडरलिज्म में ना हमने एक यूनिटरी फीचर को ऐड कर रखा है, क्योंकि आप एक चीज़ ये देखोगे कि भले यहाँ पर केंद्र सरकार के पास पावर्स अलग हैं, स्टेट गवर्नमेंट के पास में अलग पावर्स है, साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो झुकाव है ना वो केंद्र सरकार की साइड में ज़्यादा देखने को मिलता है। यानी कि स्टेट्स के कंपैरिजन में सेंटर के पास में थोड़ी सी ज़्यादा पावर्स देखने को मिलती हैं। इसी को हम लोग यूनिटरी फीचर्स बोलते हैं। तो federal system with unitary feature आपको हमारे संविधान में देखने को मिलेगा। बात क्लियर हो गई, सिंपल था। देन हमारे यहाँ पर एक सबसे बड़ा फीचर है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। आपको पार्लियामेंट देखने को मिलेगा, दोनों हाउसेस देखने को मिलेंगे, लोकसभा राज्यसभा, है ना, ये पूरा का पूरा पार्लियामेंट का सिस्टम देखने को मिल जाता है। देन संविधान को बनने में कितना समय लगा था? देखो, संविधान को फ्रेम करने में लगभग दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन लगे थे। इस टाइम पीरियड के अंदर पूरा संविधान को तैयार किया गया था और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने यहाँ पर ये टाइम पीरियड के अंदर इस संविधान को रेडी किया और इसको लागू कब कर दिया? छब्बीस नवंबर 1950 को। ठीक है, संविधान की जो ओरिजिनल कॉपीज़ हैं, आप सोच रहे होंगे संविधान कैसे लिखा गया होगा, तो कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि लोगों ने बैठकर प्रिंट किया होगा, है ना, प्रिंट किया होगा या टाइप करके लिखा होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। पता है, हाथ से संविधान को लिखा गया था, ये संविधान हैंड रिटन था और ये अभी भी एज इट इज़ रखा हुआ है। एक हीलियम फिल्ड केस के अंदर यहाँ पे हमने इसको रखा हुआ है ताकि हम इसको हमेशा ऐसे ही बरकरार रखें और पार्लियामेंट की लाइब्रेरी के अंदर ही अभी भी यहाँ पर इसको हमने सही से रख रखा है। ठीक है, तो ध्यान रखना है, इसको कोई भी हमने टाइप कोई भी प्रिंट नहीं किया था, ये इसको हाथ से लिखा गया था। फिर उसके बाद जो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा जी हैं, इन्होंने यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ इंडिया की कुछ यूनिक कॉपीज़ को लिखा था। फिर ओरिजिनली बात करें जो हमारा भारत का संविधान है ना, इसको इंग्लिश और हिंदी में लिखा गया था।
और एक बात तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पता है कि हमारा संविधान जो है हमने जो बनाया है, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जो संविधान तैयार किया था, इसमें अपने आप सारे फीचर्स ऐड नहीं किए हैं। काफ़ी सारे कंट्रीज से हमने चीज़ों को सीखा है, उन कंट्रीज़ के कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स हम लोगों ने लिए हैं, अडॉप्ट किए हैं। तो ऐसा नहीं है किसी एक देश का ही संविधान उठा के हम लोगों ने यहाँ पर अडॉप्ट किया है, नहीं, हमने अलग अलग देशों के फीचर्स लिए हैं, अलग अलग देशों के संविधान के फीचर्स लिए हैं। जैसे कि अब आप ये देखो एक पिक्चर, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक पिक्चर है और ये पिक्चर मैं पीडीएफ में दे दूंगा, प्लीज़ इसको डाउनलोड कर लेना, बहुत रेलिवेंट है। सबसे पहली बात देखो, अगर हम लोग देखें तो अपने संविधान को कैसे बनाया हमने, संविधान में किस किस देश से क्या क्या लिया, तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने ब्रिटिशर्स के संविधान से क्या क्या लिया, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का system, rule of law, law making procedure, single citizenship का concept, institutions of speaker, doctrine of pleasure. तो इस प्रकार के जो यहाँ पर आप कह सकते हो कॉन्सेप्ट है, ये हम लोगों ने लिए हुए थे। फिर अमेरिकन संविधान से क्या क्या लिया गया, जुडिशियल सिस्टम का कॉन्सेप्ट हो गया, फंडामेंटल राइट्स हम लोगों ने यहाँ पर यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं। फिर कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया, कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया हम लोगों ने फेडरल सिस्टम, है ना, फेडरल सिस्टम जिसमें सेंट्रल पावर के पास में थोड़ी, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ज़्यादा पावर रहेगी जैसा हमारे पास में चलता है। फिर रेसिडुअल पावर्स हो गई, फिर सेंटर स्टेट का रिलेशन हो गया, ये भी हम लोगों ने कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। फिर आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया DPSPs, directive principles of state policy, president का जो इलेक्शन है उसके कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने लिए। फिर ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया कंकरेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट, है ना, आपको पता होगा स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और ऐसे कंकरेंट लिस्ट आती है, तो कंकरेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट हमने ऑस्ट्रेलियन संविधान से लिया था। फिर freedom of trade and service within country भी हम लोगों ने ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। देन वेमार कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया कुछ इमरजेंसी प्रोविजंस को। फिर सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन से यूएसएसआर से हम लोगों ने लिया फाइव ईयर प्लान्स को, फंडामेंटल ड्यूटीज़ का कॉन्सेप्ट हमने यहाँ से लिया था। फिर government of India nineteen government of India act 1935 से काफ़ी सारी चीज़ें ली थी, उसमें ऑफिस ऑफ द गवर्नर, फिर साथ ही साथ में फेडरल जूरी की पावर्स के बारे में हमने कॉन्सेप्ट्स उठाए थे। साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन से हम लोगों ने संविधान के अंदर अमेंडमेंट करना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, संविधान के अंदर अमेंडमेंट करना, संविधान के अंदर बदलाव करना, जैसे जैसे आगे रिक्वायरमेंट होगी हम चीज़ों को बदलते चलेंगे। तो वो साउथ अफ्रीका से यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को उठाया गया था। तो अलग अलग देशों से अलग अलग कॉन्सेप्ट्स को अडॉप्ट करने के बाद में हम लोगों ने अपने संविधान को बनाया था। ठीक है, बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। नाउ आगे बढ़ने से पहले यार मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको आप प्रेस कर दो। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जो भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे स्टार्टिंग में आपसे प्रीलिम्स का सवाल पूछा गया, फिर आपको एक मैप का क्वेश्चन दिया गया, तो यार उनको अटेम्प्ट किया करो। मैप का क्वेश्चन आज का बहुत इंपॉर्टेंट है, एस्टोनिया को अच्छे से मैप में देखना है, तो क्योंकि आधी चीज़ें आपकी यहीं पे कवर हो जाती हैं, नहीं तो फिर आप यहाँ पे क्या करोगे, जाकर फिर कहीं और से करोगे, प्लेसेस एंड न्यूज़ का वीडियो देखना, ये देखना, वो देखना, है ना। तो वो चीज़ें सब कुछ एक वीडियो के अंदर मिल जाती हैं, तो इकट्ठा क्यों करना उन चीज़ों को। धीरे धीरे आप यहाँ पे जैसे कि कोई मंथ में एक वीडियो अपलोड कर रहा है, कहीं पर भी अपलोड हो रहा है प्लेसेस एंड न्यूज़ का, कि ये ये प्लेसेस पिछले महीने न्यूज़ में थी, इस समय न्यूज़ में थी। तो अगर मैं आपको रोज़ ये टारगेट दे रहा हूँ रोज़ करने का, तो वो उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। ऐसे यहाँ पर आप पीआईबी एनालिसिस देखना स्टार्ट कर देते हो, मैं देखता हूँ पीआईबी एनालिसिस अपलोड हो जाते हैं, तो वो यहाँ पर पूरा पीआईबी एनालिसिस देखना वो एक बेवकूफ़ी हो जाएगी। फिर वहाँ पे भी आपको टाइम देना, आप ऑलरेडी The Hindu कवर कर रहे हो, उसके बाद में आप एक और वीडियो सेपरेट वीडियो है वो कवर कर रहे हो। मैं देखता हूँ कि काफ़ी सारे लोग मेंशन करते हैं पीआईबी एनालिसिस आप अपलोड किया करो, पीआईबी से आते हैं आर्टिकल, देखो मैं मानता हूँ आते हैं, लेकिन पीआईबी का पूरा कंप्लीट कवरेज मैं मॉर्निंग वाले वीडियो में कर देता हूँ, तो उसके लिए परेशान मत हो। अगर आप दोनों वीडियोस कवर करके चल रहे हो ना, तो आपका करंट अफेयर कोई छूटेगा नहीं, सब कुछ यहाँ पे कवर हो रहा है, ठीक है। आगे आते हैं, बस ये धीरे धीरे आप छोटे छोटे कदम उठाओगे, रोज़ रोज़ यहाँ पे पढ़ाई करोगे तो तो सही रहेगा, लेकिन इकट्ठा कर लोगे चीज़ों को और फिर लास्ट में यहाँ पे एक साथ उनको कंज्यूम करने की कोशिश करोगे तो पता है ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल आपका GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। इंडिया इजिप्ट के बारे में पहले हम काफ़ी चर्चा कर चुके हैं। तो इंडिया और इजिप्ट के जो रिलेशंस हैं आज के समय पर वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे, ऐसा आप लोग देख पाओगे। हुआ क्या है, हमारा रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन चल रहा है। हम हर साल क्या करते हैं, एक ना एक कंट्री को एज अ चीफ गेस्ट हम बुलाते हैं, उनके प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर को। अब की बार हम लोगों ने इजिप्ट को चूज़ किया और इजिप्ट के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, सॉरी इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं, हमने इनको बुलाया। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने आप देख पाओगे इजिप्ट के प्रेसिडेंट का वेलकम किया है और ये अभी आ चुके हैं और इनको एज अ चीफ गेस्ट यहाँ पर इन्वाइट किया गया है, ठीक है। तो एज अ चीफ गेस्ट तो ये आए ही हैं, उसके साथ साथ इंडिया के साथ में कई सारे अग्रीमेंट्स करके भी जाएंगे। तो इससे क्या होगा, दोनों कंट्रीज़ के जो रिलेशन है वो और ज़्यादा मजबूत होंगे। बोला जा रहा है स्पेशली डिफेंस और सिक्योरिटी के मामले में दोनों कंट्रीज़ बहुत कुछ डिस्कशन करने वाली हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं अब्दुल फताह एल सिसी, ये अभी के समय पर आ चुके हैं इंडिया में और ये इनको एज अ चीफ गेस्ट यहाँ पे बुलाया गया है रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन पर। साथ ही साथ में बोला जा रहा है कि ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर कई सारे अग्रीमेंट्स ऑलरेडी साइन कर चुकी हैं और कई सारे अग्रीमेंट्स अभी के समय पर साइन करने वाली भी हैं। दोनों का कहना यह है कि देखो हम लोग आने वाले समय में एक लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर बनाने वाले हैं, दोनों कंट्रीज मिलकर कॉपरेट करेंगी पॉलिटिकल सिक्योरिटी, इकोनॉमिक सिक्योरिटी और कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज़ के ऊपर यहाँ पर दोनों को दोनों दोनों की दोनों फोकस करने वाली हैं, साथ में मिलकर काम करने वाली हैं। दोनों ही तरफ से कई सारे जो अग्रीमेंट्स हैं वो साइन करे गए हैं। लगभग ऑलरेडी अगर हम लोग बात करें तो इंडिया इजिप्ट में पांच memorandum of agreements, memorandum of understanding जो है साइन हो चुके हैं, जो कि culture, cooperation, cyber security, information technology, इन टॉपिक्स के ऊपर यहाँ पे हम साइन कर चुके हैं, यानी कि दोनों देश साथ में मिलकर काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बस इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। तो इंडिया और इजिप्ट चर्चा में है, तो करना क्या होगा, आपने इंटरनेशनल रिलेशन का किताब उठा लो, कोई सा भी किताब आप पढ़ रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पर भी आपको वही पॉइंट्स मिलेंगे जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इंडिया और इजिप्ट के बारे में ये पॉइंट्स ध्यान रखना जो कि मैं अभी आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक मैप में प्लेस दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है।
है ना। इस अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जस्ट ऊपर आपको यहाँ पे नज़र आ पा रहा होगा इजिप्ट, ये रहा इजिप्ट। इजिप्ट के जस्ट नीचे आपको रेड सी नज़र आएगा, इधर मेडिटेरेनियन सी नज़र आएगा, ठीक है ना। और यहीं पर ऊपर आपको स्वेज़ कैनाल भी नज़र आएगा। यहीं पे स्वेज़ कैनाल है, यानी एक कैनाल बना हुआ है जहाँ से जहाज़ निकलते हैं। इधर अरेबियन सी से गुजरते हुए, रेड सी से गुजरते हुए यहाँ पर एक कनाल है जिसमें से पास होकर मेडिटेरेनियन सी में जाएंगे और ऊपर यूरोप तक जहाँ पे जहाज़ पहुँच जाते हैं। तो इजिप्ट के बारे में ध्यान रखना। अच्छा, इसको मैंने जानबूझकर आधा ही लोकेशन दिखाया है। आधा क्या है मतलब कि केवल और केवल मैंने आपको इजिप्ट के बारे में समझाया। अब आपको मैप में ये देखना है कि इजिप्ट कौन कौन सी कंट्रीज़ के साथ में बाउंड्री शेयर करता है। अच्छा, यहाँ पर ये तीन कंट्रीज़ का नाम बता दो, कौन कौन से देश हैं जो कि इजिप्ट के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर कर रहे हैं। अब दोनों के रिलेशंस के बाद में अगर हम डिस्कस करें तो 1955 की बात है। 1955 में जो इजिप्ट है ये गमाल अब्दुल नासर के अंडर में हुआ करता था और इंडिया जो है जवाहरलाल नेहरू जी के अंडर में आया करता था। जवाहरलाल नेहरू जी इस समय पर प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। तो ये दोनों के दोनों फाउंडर बने नॉन अलाइन मूवमेंट के। आपको पता होगा नॉन अलाइन मूवमेंट जहां पर इंडिया ने जोर दिया कि ना हम यहाँ पे यूएस को ज्वाइन करने वाले, ना यूएसएसआर को ज्वाइन करने वाले हैं। और इस केस में आप देखोगे तो इजिप्ट और साथ ही साथ में इंडिया, इन दोनों ने मिलकर ही इस नॉन अलाइन मूवमेंट जैसी चीज़ों को बनाया था और इस चीज़ को फाउंड किया था, जहां पर ये दोनों बिल्कुल आप कह सकते हो न्यूट्रल रहे, इन्होंने किसी को ज्वाइन नहीं किया। उसके बाद में दोनों देशों के फ्रेंडशिप ट्रीटी और बायलैटरल रिलेशंस के बारे में चर्चा करते हैं तो दोनों नेशंस बहुत ज़्यादा करीब आ चुके थे 1950 से ही, और 1950 से ही आप देखो कि रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं, ठीक है। अब ये देखोगे 1950 में दोनों के दोनों काफ़ी करीब आए और उसके बाद आने वाले पाँच सालों के अंदर यानी 1955 में दोनों ने मिलकर एक फ्रेंडशिप ट्रीटी को साइन कर लिया था। और पिछले कुछ सालों में दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस और ज़्यादा मजबूत हो चुके हैं, ठीक है ना। मजबूत इसलिए हो गए क्योंकि रेगुलर बेसिस पर हाई लेवल की मीटिंग्स होती हैं, हमने काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे साइन कर लिए हैं, दोनों देशों के बीच में कॉन्टैक्ट्स होते रहते हैं बेसिकली, तो ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पे ध्यान रखना कि हम लोग रेगुलर बेसिस पर आज के समय पर इजिप्ट के साथ में मीटिंग वगैरह भी कंडक्ट करते हैं। बाकी ट्रेड यानी व्यापार की अगर हम चर्चा करें तो इजिप्ट कहीं ना कहीं इंडिया के लिए एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर बन चुका है। हम लोग पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में अगर हम देखें तो इजिप्ट के साथ में ढेर सारा व्यापार हम करते हैं। इंडिया इजिप्ट के बीच में एक बायलैटरल ट्रेड अग्रीमेंट भी हो चुका है और ये अग्रीमेंट बहुत पहले हुआ था। आप इमेजिन करो 1978 से हम लोग यहाँ पर इस अग्रीमेंट को फॉलो करते हुए नजर आ रहे हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे कि इजिप्ट भारत को क्या क्या एक्सपोर्ट करता है, major Egyptian exports to India. तो भारत को यहाँ पर इजिप्ट क्या क्या बेचता है? Raw cotton, raw manufactured fertiliser, oil and oil products, organic non organic chemical, leather और आयरन प्रोडक्ट्स। अब इजिप्ट हमसे इंपोर्ट क्या करते हैं, नहीं भारत इजिप्ट को क्या क्या बेचता है, तो उसमें कॉटन यार, देन उसके बाद में sesame, coffee, herbs, then tobacco, lentils जैसी चीज़ें हम लोग यहाँ पर इजिप्ट को एक्सपोर्ट करते हैं। अब दोनों ही देशों के बीच में आपने देख लिया किस प्रकार से यहाँ पर जो व्यापार है वो हो रहा है। दूसरा आप देखोगे इंडिया का जो प्रेजेंस है ना इजिप्ट में हर एक फील्ड के अंदर है। इजिप्ट के अंदर जितनी भी फील्ड हैं, अलग अलग सेक्टर्स है, वहाँ पर इंडिया का प्रेजेंस है, इंडिया का ढेर सारा इन्वेस्टमेंट है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख पाओगे टेक्निकल और साइंटिफिक कोऑपरेशन की बात करें तो इस पर्टिकुलर मामले में भी दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस काफ़ी मजबूत हैं। इजिप्ट के जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिया में विजिट करते हैं इस अग्रीमेंट के तहत, Indian technical economic cooperation programme के तहत इजिप्ट के काफ़ी सारे लोग यहाँ पर इंडिया में आते हैं।
देन साइंटिफिक कोऑपरेशन के मामले में जो भारत के एग्रीकल्चर की एक बॉडी है आईसीएआर, उसी प्रकार से इजिप्ट की एक बॉडी है, दोनों ने मिलकर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन कर रखा है कि हम साथ में मिलकर एग्रीकल्चर के मामले में भी रिसर्च करेंगे, एग्रीकल्चर के मामले में नए नए इनोवेशंस करेंगे, नए नए आविष्कार करेंगे। इसके लिए भी यहाँ पर ये दोनों देश काम कर रहे हैं लगभग 1998 से। तो ये तो हो गया यहाँ पर इनके अलग किस चीज़ के बारे में, साइंटिफिक कोऑपरेशन के बारे में। दूसरा, इनके कल्चरल लिंक्स के बारे में बात करेंगे तो दोनों एक दूसरे के साथ में अपनी संस्कृति को भी शेयर करते हैं। जैसे Maulana Azad centre for Indian culture, ये यहाँ पे हमने इजिप्ट के अंदर कायरो में सेटअप कर रखा था 1992 से और अभी भी यहाँ पर सेटअप हुआ हुआ है। देन हम लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के देश में अपने कल्चर को जो है ना काफ़ी ज़्यादा प्रमोट भी कर रहे हैं इस कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत। देन आप देखोगे कि जो इंडियन कल्चर है, हिंदी, उर्दू और योगा क्लासेस के माध्यम से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, वो वहाँ पर आप कह सकते हो परफॉर्म किया जाता है बहुत ज़्यादा। देन डिफेंस पार्टनरशिप के बारे में बात करते हैं, very very important. Defence partnership में देखोगे तो काफ़ी सारे यहाँ पे मीटिंग हम लोग कर चुके हैं और दोनों देशों के बीच में डिफेंस के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिलेशंस रहते हैं और दोनों आज के समय पर डिफेंस रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए काम भी कर रहे हैं, जैसा अभी हमने आर्टिकल में पढ़ा था। तो ये तो हो गया आपका complete article, article plus background information. Next news पर आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा रिलेवेंट है, अगेन इसको जीएस पेपर नंबर 2 इंटरनेशनल रिलेशन से आप लिंक कर पाओगे। तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट के लिए इनवाइट किया गया है। देखो क्या होना है ना, आने वाले कुछ महीनों में इंपॉर्टेंट मीटिंग्स होने वाली हैं। अब की बार की साल 2023 की जो जी ट्वेंटी की समिट की प्रेसिडेंसीशिप है वो भी भारत के हाथ में है। दूसरा, जो ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मीटिंग होने वाला है, ये मीटिंग भी गोवा के अंदर होगा। इनकी मिनिस्टर्स की मीटिंग होगी कहाँ पर, गोवा में होगी मई के महीने में। तो इस मीटिंग के अंदर भारत ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को कर लिया है इन्वाइट। अब वो आएंगे नहीं आएंगे उनकी मर्जी है। बोला यह जा रहा है कि अभी तक यहाँ पर बताया यह जा रहा है कि जो ऑफिशियल्स हैं उनका कहना यह है कि अभी तक कोई भी क्लियरेंस नहीं मिला है कि वो इस इनविटेशन को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, ठीक है। बट यहाँ पर इंडिया ने पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो को इन्वाइट कर लिया है एससीओ के इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर में, ठीक है। बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं, उसके बाद में और क्या क्या है। दूसरा, यहाँ पे इस आर्टिकल में बताया गया जी ट्वेंटी समिट के बारे में। देखो एससीओ की तो मीटिंग भारत में होगी, अब होगी क्या क्या उसमें बातचीत होगी वो सब आने वाली बात है, वो उस समय डिस्कशन किया जाएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप देख पाओगे जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसीशिप भी भारत के हाथ में है। तो एक तरफ तो हम पाकिस्तान को भी भारत में बुलाने वाले मीटिंग में, दूसरी तरफ जब जी ट्वेंटी की समिट की मीटिंग चलेगी इंडिया में, मार्च में चलने वाली है, 1 मार्च या 2 मार्च को ये मीटिंग चलेगी, तो उस दौरान हम रशिया और चाइना को भी इंडिया में बुलाने वाले हैं। चाइना को भी यहाँ पर इंडिया में बुलाएंगे, ये इंडिया के लिए सबसे बड़ी बात होने वाली है। तो देखेंगे क्या क्या डिस्कशन होगा, इंडिया और चाइना, सॉरी रशिया और चाइना ये दोनों भी आएंगे, पाकिस्तान भी आएगा। तो इस प्रकार की जो मीटिंग्स आने वाले समय पर काफ़ी चर्चा में रहेंगी।
हम लोग कोशिश करेंगे चाइना के साथ में अपने जो डिस्प्यूट्स हैं उनको रिजॉल्व कर सकें। आपको पता होगा बॉर्डर पर जो जो विवाद हैं एलएसी पर 2020 से ही काफ़ी रिलेशंस ख़राब हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पर चाइना आएगा इंडिया में। तो देखेंगे चाइना आएगा भी या नहीं आएगा, वो आने वाली समय की बात होगी, तब देखा जाएगा। अभी केवल इतनी चीज़ें इस आर्टिकल में, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। अब करना क्या है, इस आर्टिकल से आपको दो चीज़ें निकल कर आती हैं। पहली बात तो जी ट्वेंटी समिट है ना। अब जी ट्वेंटी समिट में भी क्या पढ़ना होगा, जी ट्वेंटी ग्रुप के बारे में। तो आपको मैंने कई बार बता रखा है जी ट्वेंटी ग्रुप के बारे में। अच्छा, जी ट्वेंटी ग्रुप में जो बीस देश हैं वो कौन कौन से देश हैं, ज़रा एक ट्रिक के साथ में नीचे लिख दो। जिसकी भी ट्रिक बहुत आसान सी होती है, सरल सी होती है, उस ट्रिक को मैं पिन कर दूंगा, सब लोग यहाँ पे पढ़ पाएंगे, ठीक है ना। तो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ जो है ना, बीस के बीस जो देश हैं, इसमें वैसे उन्नीस देश हैं, एक यूरोपियन यूनियन है। तो ये पूरे के पूरे कौन कौन से हैं, ज़रा नाम आप नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हो, आपसे सवाल बन सकता है। रिसेंटली यहाँ पे UPSC ने पूछा भी था। दूसरा इस आर्टिकल से जो और रेलिवेंट चीज़ निकल कर आती है वो है एससीओ, ठीक है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन आखिरकार है क्या, ये भी आपने पता होना चाहिए। ये टॉपिक इतने इंपॉर्टेंट है कि UPSC हर साल क्वेश्चन पूछ रहा है। मैं आपको एक लेटेस्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये जो सवाल है ये 2022 का है, पिछले साल ही पूछा गया था प्रीलिम्स के अंदर में। यहाँ पे आपको तीन अलग अलग ग्रुप्स के नाम दे दिए गए हैं, Asian infrastructure bank, missile technology control regime और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, एससीओ, है ना। तो पूछा गया कि इन तीनों कंट्रीज़ के मेंबर्स, सॉरी इन तीनों कंट्रीज़, सॉरी इन तीनों ग्रुप्स को अगर हम देखें तो इंडिया जो है इनमें से किस किस का मेंबर है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, तीनों का तीनों मेंबर, तीनों के तीनों ग्रुप का मेंबर है। एससीओ का मेंबर भी आपको इंडिया देखने को मिलेगा। 2017 में एससीओ को हमने ज्वाइन किया था, ठीक है। तो ऐसा सवाल यहाँ पर बन जाता है। चलो फिर थोड़ा सा बात कर लेते हैं एससीओ के बारे में, आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। एससीओ एक permanent inter governmental international organisation है। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि जो अलग अलग देश इसके जो मेंबर्स हैं ना, उनकी सरकारें आपस में मिलकर काम करती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इनका काम क्या है, साथ में मिलकर पीस को यानी शांति को बनाकर रखना, सिक्योरिटी को मेंटेन करना और उस रीजन में स्टेबिलिटी को मेंटेन करने का यहाँ पर काम होता है। इस बॉडी को वैसे 2001 में हम लोगों ने बनाया था, लेकिन आप जब देखोगे ना तो धीरे धीरे यहाँ पर इसके अंदर काफ़ी सारे बदलाव हो गए। 2001 में ये बॉडी आने से पहले ना इसमें मतलब इसको हम शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से नहीं जानते थे। तो किस नाम से जानते थे? इसको शंघाई फाइव के नाम से जानते थे। शंघाई फाइव, शंघाई फाइव के नाम से इसलिए जानते थे क्योंकि इसके अंदर में स्टार्टिंग में केवल और केवल पांच कंट्रीज़ हुआ करती थी, कजाकिस्तान, चाइना, किर्गिस्तान, रशिया और ताजिकिस्तान। केवल और केवल ये पांच देश हुआ करते थे, इस वजह से ये शंघाई फाइव के नाम से जाना जाया करता था 2001 से पहले। लेकिन 2001 में फिर ऐसा क्या हुआ? ऐसा ये हुआ कि हमने 2001 में उज़्बेकिस्तान जो देश है ना, इसको इस ग्रुप के अंदर ऐड कर लिया। अब उज़्बेकिस्तान जैसी शंघाई फाइव में आया तो ये शंघाई सिक्स करने की बजाय इन्होंने क्या कर दिया, इसका नाम ही चेंज कर दिया। इन्होंने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका नाम कर दिया कि भाई अभी कोई और दूसरा कंट्री होगा तो फिर नाम फिर बदलना पड़ेगा, इससे अच्छा एक नाम कर दो, जो भी ऐड होगा नाम नहीं बदला जाएगा। फिर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है नाम रख दिया गया। फिर 2001 के बाद में कुछ समय लग गया, लेकिन 2017 में इंडिया और पाकिस्तान ये दोनों के दोनों एक साथ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बन जाते हैं।
ठीक है, फिर 2021 में ईरान को भी यहाँ पर एक मेंबर बनाने के बारे में चर्चा की गई। ईरान भी यहाँ पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक मेंबर बना है, है ना। तो यहाँ पे आज के समय में एससीओ के अंदर में काफ़ी सारे मेंबर्स हो चुके हैं। मेंबरशिप की बात करें तो कितने मेंबर हो चुके हैं? Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan और इधर ईरान। तो ये नौ कंट्रीज़ आपको आज के समय पर एससीओ के अंदर में देखने को मिल जाती हैं। इनका काम क्या है? इनका ऑब्जेक्टिव है इस पर्टिकुलर रीजन में एक दूसरे को सपोर्ट करना, एक दूसरे पर विश्वास करना, शांति को बनाकर रखना, साथ में मिलकर ट्रेड करना, इकोनॉमिक रिसर्च करना, एजुकेशन में मिलकर काम करना, ट्रांसपोर्टेशन, टूरिज्म में मिलकर काम करना, ये इनका मेजर मकसद है। ठीक है, तो ये है हमारा पूरा का पूरा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन। दूसरा, इसका सेक्रेटेरिएट, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो एससीओ का हेडक्वार्टर बीजिंग में है, यानी कि चाइना के अंदर में है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ पर रशियन और चाइनीज़ जो है ना, इस पर्टिकुलर ग्रुप की ऑफिशियल लैंग्वेज देखने को मिलती हैं। ठीक है, आगे आते हैं ना दोस्तों, आते हैं Editorial Discussion पर। देखेंगे आज के रेलेवेंट एडिटोरियल्स को। आज एडिटोरियल्स कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट से एक बहुत अच्छा आर्टिकल निकाला है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल निकाला है और इतना इंपॉर्टेंट है कि upsc उसको लेकर सवाल पूछ चुका है। तो आज कुछ हम हटकर Editorial का डिस्कशन करेंगे, कुछ रेलिवेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। ठीक है, लेकिन आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है? तो ये एक जो क्वेश्चन है ना, थोड़ा रेलिवेंट है और ये क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो आप समझो UPSC का 2017 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिख रहे होंगे, क्योंकि ये 2017 में पूछा गया था और कल ही मैंने इसके बारे में पढ़ाया है। कल मैंने आपको एक Editorial कवर करवाया था Ken Betwa river linking project के बारे में, जहाँ पर दोनों का जो नदियाँ हैं ना उनको जोड़ा जा रहा है, उसमें क्या क्या परेशानी आ रही हैं, क्या क्या ये फ़ायदा पहुंचा सकता है, वो सब मैंने आपके साथ में डिस्कस किया था। तो उसी के बेसिस पर ही मैंने यहाँ पर एक क्वेश्चन लिया है। तो UPSC ने 2017 में एक सवाल पूछा था। सवाल ये था, not many years ago river linking was a concept but it is becoming a reality in the country. Discuss the advantages of river linking and its possible impact on environment. बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है। यानी कि आप बहुत साल पहले देखोगे ना तो नदियों को साथ में जोड़ने की अवधारणा नहीं थी, लेकिन आज के समय में ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आज के समय में ये देश में आप कह सकते हो वास्तविकता बन रही है। तो नदियों को जोड़ने के जो फ़ायदे हैं वो हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर क्या पड़ेंगे, ठीक है, ये आपको सॉरी इसके फ़ायदे क्या हैं, और दूसरा यहाँ पर पर्यावरण के ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर यहाँ पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, वो आपको यहाँ पर समझाना है। कल मैंने आपको समझाया था, याद होगा, है ना। तो कुछ एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो, बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल्स यहाँ पे लिख सकते हो। तो 2017 का UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सभी लोगों को लिखना है, कोशिश करना एक अच्छा सा आंसर लिखो। और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको वो चैनल मिलेगा। लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा लोग उसको ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, आप भी जाकर वहाँ पे उसको ज्वाइन कर कर अपने मेंस आंसर राइटिंग को सबमिट कर सकते हो। जब अपने मेंस आंसर को सबमिट करोगे ना तो एक छोटा सा काम और करना, एटलीस्ट सभी लोग यहाँ पर दो दो आंसर्स रिव्यू कर लेना। दो दो आंसर्स तो रिव्यू कर ही सकते हैं यार, पंद्रह बीस मिनट लगेगा। दो दो आंसर रिव्यू करने से काफ़ी फ़ायदा होगा। आप सभी लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आप अपने मेंस में यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप कह सकते हो आपने अपना एक आंसर लिखा, उसमें कुछ पॉइंट्स अगर देखो आपको नहीं मिल पाए हैं या फिर आपने कुछ पॉइंट्स अच्छे नहीं सोचे हैं और किसी और के आंसर मिलते हैं तो उसको ले लेना चाहिए, वो आपको हेल्प करेगा, आपकी थिंकिंग एबिलिटी को एक्सपैंड करेगा, तो आपको कुछ अच्छे पॉइंट्स मिल पाएंगे। साथ ही साथ में सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती तो आप उनको बता सकोगे कि हाँ यहाँ यहाँ पर आपको एक थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो जाकर उस ग्रुप को ज़रूर से ज्वाइन करो। चलो आते हैं और सबसे पहले हम लोग देखेंगे अपने फर्स्ट इंपॉर्टेंट Editorial को। देखो, जब आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट पर जाओगे, बिल्कुल वेबसाइट पर लेकर आया हुआ हूँ मैं आपको, तो वेबसाइट पर जाओगे तो एक आर्टिकल यहाँ पर मेंशन किया गया है ट्रांसफैट को लेकर। ट्रांसफैट की वजह से कई सारी हार्ट जो बीमारियाँ हैं ना, हार्ट की, दिल से संबंधित बीमारियाँ, दिल वाली बीमारियाँ, वो फैलती जा रही हैं। ठीक है, तो बोला यह जा रहा है, डब्ल्यू एच ओ ने यह बताया कि लगभग पाँच बिलियन पीपल, ध्यान रखना कितने, पाँच बिलियन ऐसे लोग हैं जो कि अभी ट्रांस फैट से बिल्कुल भी नहीं बचे हुए हैं। ट्रांस फैट के शिकार में आपको देखने को मिलेंगे और इससे कई सारी जो हार्ट डिजीज़ है वो यहाँ पर बनती हुई नज़र आती हैं। तो इस पूरे के पूरे Editorial के अंदर में बहुत कुछ मेंशन है इस डिजीज़ के बारे में, मैं आपको एक एक इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। बस करना क्या है, स्क्रीन पर जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको नीचे दिखा रहा हूँ इसके ऊपर थोड़ा जोर देना और इसको यहाँ पर समझते हुए चलना। हुआ ये, हाल ही में एक नई रिपोर्ट पब्लिश होती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साइट से। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ यहाँ पर इस रिपोर्ट को पब्लिश करता है और उस रिपोर्ट के अंदर पता ये लगाया गया कि लगभग पाँच बिलियन के आसपास ऐसे लोग हैं दुनिया भर में जो कि कहीं ना कहीं ट्रांसफैट का शिकार देखने को मिल रहे हैं और इस चक्कर में ट्रांसफैट की वजह से जो हार्ट डिजीज़ हैं, दिल से संबंधित बीमारियाँ हैं, वो बढ़ती जा रही हैं, लोगों की मौत भी हो रही है। तो डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर पहली बार 2018 में ये बोला था कि हम लोग को बिल्कुल फोकस करना चाहिए कि ट्रांस फैट का जो प्रोडक्शन हो रहा है इसको कम किया जाए। इंडस्ट्री में ट्रांस फैट बहुत बनाया जा रहा है। जो आप यहाँ पर बाहर का खूब खाना खाते हो ना, उसके अंदर भर भर के ट्रांस फैट भरा हुआ होता है, जो कि इंसान के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। तो ये जो ट्रांस फैट को इतना ज़्यादा बनाया जा रहा है इंडस्ट्री के अंदर में, इसको कम करने का टारगेट 2018 में डब्ल्यू एच ओ ने उठाया और 2023 तक का टारगेट रखा था, 2023 तक हम यहाँ पर इसको कम से कम कर देंगे, बट ऐसा पॉसिबल हो नहीं पाया। उसके पीछे का रीज़न बताऊंगा कि ऐसा क्यों नहीं पॉसिबल हो, पॉसिबल हो पाया। अब इस रिपोर्ट की कुछ मेजर हाईलाइट्स हैं, पहले उसके ऊपर थोड़ा फोकस करते हैं। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग बात करें, जो ट्रांस फैट का कंजम्पशन हो रहा है ना, ये ट्रांस कंजम्पशन कहाँ कहाँ पर मिलता है, मतलब ट्रांसफैट मिलता कहाँ पर है। ट्रांसफैट आपको पैकेज फूड के अंदर, जो पैकेट वाले खाने खा रहे हो, जो चिप्स है, कुरकुरे, इनके अंदर ट्रांसफैट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। दूसरा बेक्ड गुड्स हो गए, कुकिंग ऑयल हो गया, कुकिंग ऑयल में ट्रांसफैट होता है, है ना। तो इन सब के अंदर ट्रांसफैट बहुत ज़्यादा होता है और इसको इसके शौकीन होते हैं लोग, तला भुना खाने को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, समोसे वगैरह खाने को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसके अंदर ट्रांसफैट भर भर के होता है।
और जब यहाँ पे आपने देखा होगा शॉप वाले क्या करते हैं ना कि एक ही तेल के अंदर समोसा यहाँ पे उन्होंने बनाया, फिर उसके बाद वो तेल ना फेंक के दोबारा यहाँ पर उस तेल को चलाया, फिर दोबारा तेल को चलाया। हाँ, एक दो बार चलता है, लेकिन बार बार यहाँ पर उस तेल को कर देना वो कहीं ना कहीं यहाँ पर उसकी ट्रांसफैट कैपेसिटी को और ज़्यादा बढ़ा देता है। तो उसमें तला हुआ यानी कि बार बार यूज़ वाला तेल के अंदर आप तला हुआ खाना खाते हो ना या कुछ भी बाहर का खाते हो तो उसमें ट्रांसफैट बहुत ज़्यादा है, दुगना तिगना ट्रांसफैट देखने को मिलेगा एक नॉर्मल कंडीशन से। और इसके चक्कर में लोगों की प्रीमेच्योर डेथ देखने को मिलती है, यानी समय से पहले यहाँ पर मृत्यु हो जाना। तो हर साल यहाँ पर लगभग हाफ अ मिलियन, आप कह सकते हो 5 लाख लोगों की जान जा रही है दिल से संबंधित बीमारियों से, है ना, उनकी मृत्यु हो रही है और वो प्रीमेच्योर डेथ है, यानी होनी नहीं चाहिए उस समय डेथ, एक उम्र से पहले यहाँ पर उनकी जान चली गई है और हर साल 5 लाख लोगों की मृत्यु हो रही है इस ट्रांसफैट की वजह से, ऐसा डब्ल्यू एच ओ ने डायरेक्टली पब्लिश किया है। इन्होंने ये बताया कि 43 कंट्रीज़ यानी 43 कंट्रीज़ आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिन्होंने अपने यहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को लागू किया है और वो अपने यहाँ पर ट्रांसफैट जैसी चीज़ों को टैकल कर रहे हैं, फूड के अंदर ट्रांसफैट को रोकने का काम कर रहे हैं, है ना। का, काफ़ी सारे लोगों को प्रोटेक्शन दे चुका है, लेकिन अभी भी कुछ देश ऐसे हैं जहाँ पर कोई भी रूल्स रेगुलेशन नहीं है। लेकिन आप देखो क्या जैसे काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं, फॉर सपोज यहाँ पे आप देख पाओगे अमेरिका हो गया, देन यूरोप के अंदर कई सारे देश आपको देखने को मिलेंगे। इन्होंने यहाँ पे अपने यहाँ पे ट्रांसफैट को कंट्रोल कर रखा है। जो हाइड्रोजिनेटेड ऑयल्स होता है, बहुत खतरनाक होता है ये, हाइड्रोजिनेटेड ऑयल्स के ऊपर यहाँ पे बैन लगा रखा है, थोड़ा बहुत बैन लगा रखा है। तो ट्रांसफैट के ऊपर कंट्रोल करने वाले कुछ देश हैं, लेकिन यहाँ पे जो लो इनकम कंट्रीज है जहाँ पर लोगों की इतनी अच्छी इनकम नहीं देखने को मिलती है, वहाँ पर अभी कोई रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं देखने को मिलेंगे। करंट टाइम पर आप देख पाओगे 16 में से 9 देश ऐसे हैं, 16 में से 9 देश ऐसे हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा हार्ट डिजीज़ वाले लोग हैं, सबसे ज़्यादा दिल वाले बीमारी वाले लोग आपको देखने को मिलेंगे और वहाँ पर सबसे ज़्यादा मृत्यु होती हैं, क्योंकि वहाँ पे ट्रांसफैट का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तला भुना या फिर ट्रांसफैट वाली चीज़ें खाई जा रही हैं। और वो देश कौन कौन से हैं? ऑस्ट्रेलिया है, अजरबैजान है, भूटान है, इक्वाडोर है, इजिप्ट है, ईरान है, नेपाल है, पाकिस्तान है और रिपब्लिक ऑफ कोरिया है। ये सारी कंट्रीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो डब्ल्यू एच ओ तो पहले ही बोल चुका था कि भैया देखो ट्रांसफैट जो है ना इसको लिमिट कर लो और कहीं ना कहीं यहाँ पर इसको आप थोड़ा सा कम वे में प्रोड्यूस कर सकते हो, है ना। एक लिमिटेशन दे दी थी, लिमिटेशन ये दे दी थी कि भैया अगर मान लो कोई आप खाना खा रहे हो, 100 ग्राम फूड ले रहे हो, तो उस 100 ग्राम के अंदर में केवल और केवल 2 ग्राम के आसपास ही ट्रांसफैट होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उससे ज़्यादा है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपके बॉडी के लिए बहुत खतरनाक है। बाकी यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने एक, एक और सुझाव दिया था, ये था कि जो आपके यहाँ पे हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स बन रहा है जो कि हर प्रकार के खाने में इस्तेमाल हो रहा है, तो हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स के प्रोडक्शन के ऊपर थोड़ा थोड़ा बैन लगाना स्टार्ट करो। थोड़ा बैन लगाओ, एकदम से नहीं लगा सकते, लेकिन थोड़े बैन से आप यहाँ पे काम कर सकते हो। अब ये हाइड्रोजनेटेड ऑयल क्या होता है आगे मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। अच्छा, पहली चीज़ तो यही है कि सर आपने ट्रांसफैट ट्रांसफैट बोल तो दिया, ट्रांसफैट होता क्या है, अब समझते हैं इसको।
ट्रांसफैट या फिर इसको ट्रांस फैटी एसिड्स कह सकते हो, यही एक, एक अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, यानी कि मोटापा बढ़ाने वाले यहाँ पर आपको ये इस प्रकार से फैटी एसिड्स देखने को मिलेंगे। जब हम फैटी एसिड्स की बात करते हैं तो तीन प्रकार के फैट्स आपको नजर आते हैं। एक होता है अनसैचुरेटेड फैट, एक होता है सैचुरेटेड फैट और एक होता है ट्रांस फैट। हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं? ट्रांस फैट के बारे में। देखो अनसैचुरेटेड फैट होता है, ये अच्छा होता है आपकी बॉडी के लिए, आपको चाहिए भी होता है। आप अगर अनसैचुरेटेड फैट ले रहे हो तो सही है, नट्स के अंदर मिलता है, यानी कि बादाम और ये सारी चीज़ें होगी, इनके अंदर आपको ये मिलेगा, एवोकाडोज में मिलेगा, कुछ हरी सब्जियों के अंदर आपको ये अनसैचुरेटेड फैट मिलेगा। ये कैलोरीज में भी काफ़ी कम होता है, आपके बॉडी के लिए अच्छा होता है। और एक होता है सैचुरेटेड फैट। ये जो फैट है ज़्यादातर एनिमल प्रोडक्ट्स में मिलता है, जो मीट वगैरह होता है उसके अंदर यहाँ पर मिलता है, ऐसा बोला जाता है। तीसरा होता है ट्रांस फैट। ट्रांस फैट बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। ट्रांस फैट यहाँ पर आप कह सकते हो ना, ये क्या करता है, आपके बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ा देता है। बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ेगा, सांस फूलने लगेगी, मोटापा बढ़ने लगेगा और आपका जो दिल है ना वो उस एक तरीके से आप कह सकते हो उसमें काफ़ी सारी जो बीमारियां हैं वो बनने लगेंगी। तो ये अलग अलग प्रकार के फैट्स यहाँ पे किस प्रकार से अफेक्ट करते हैं ये आपने समझा। तो ट्रांसफैट क्या है, इंडस्ट्री प्रोड्यूस ट्रांसफैट आपको ये देखने को मिलेगा, ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। और मैंने आपको बताया जो इंडस्ट्री का प्रोसेस होता है ना, ये यहाँ पर इतने ज़्यादा प्रोसेसिंग करते हैं, इसमें हाइड्रोजन को मिलाया जाता है और हाइड्रोजन को हम लोग वेजिटेबल ऑयल में मिला देते हैं, जिसके बेसिस पर हम लोग को एक हाइड्रोजनेटेड ऑयल मिलता है और यही हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होता है। काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स के अंदर में आपको ये कॉमन चीज़ देखने को मिलेगी, काफ़ी सारे फूड में, खासकर पैकेट फूड के अंदर इनका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है। अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा तो मैंने आपको बताया। देखो आपकी बॉडी में एक आ, मतलब एक गुड कोलेस्ट्रॉल है, एक बैड कोलेस्ट्रॉल है। गुड कोलेस्ट्रॉल तो चलो फिर भी अच्छा है, लेकिन बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा खतरनाक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो फैट्स हैं, खासकर जो ये ट्रांस फैट्स हैं, ये क्या करेगा, ये आपके बॉडी के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को इंक्रीज़ कर देगा। जैसे मैंने आपको बताया, मोटापा बढ़ने लगेगा, सांस फूलने लगेगी, शरीर आप कह सकते हो एक तरीके से सूजा सूजा सा देखने को मिलेगा और हार्ट डिजीज़ यानी कि दिल से संबंधित बीमारियाँ जो हैं वो बढ़ने लगेंगी। और इसके चक्कर में काफ़ी सारी हेल्थ कंडीशन जैसे कि मोटापे के साथ साथ डायबिटीज़ जैसी प्रॉब्लम्स यानी शुगर वाली प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल सकती है इन ट्रांस फैटी एसिड की वजह से। ठीक है, तो हम लोगों ने ट्रांस फैट एसिड को कम करने की पूरी तरह से कोशिश की है, ऐसा डब्ल्यू एच ओ ने बताया। लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने यह बताया कि इसको कम करने के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ी हैं, ढेर सारे चैलेंजेस हम लोगों ने फेस किए हैं। जैसे देखो चैलेंज यहाँ पर यह कि ट्रांसफैट ना बहुत सस्ता है, बहुत चीप है, तो इसको यहाँ पर एज अ फूड प्रोडक्ट आराम से यूज़ किया जा सकता है और फूड प्रोडक्ट की लाइफ को ना थोड़ा और लंबा कर देता है, उसकी लाइफ को थोड़ा, जैसे कि होता ही है जो खाना है अगर कोई फ्रेश खाना देखने को मिलेगा वो जल्दी सड़ जाएगा, लेकिन उसके अंदर अगर हम लोग ट्रांस फैट वाली चीज़ जैसी चीज़ों को यहाँ पर मिला दें, ऐड कर दें, तो इससे जो फूड है ना उसकी जो शेल्फ लाइफ है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो इस चक्कर में जो फूड मैन्युफैक्चरर्स है, जो खाना बनाने वाले लोग हैं ना, इंडस्ट्रीज़ है, वो इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ताकि अपने फूड को लंबे समय तक वो टिका सकें। दूसरा, बहुत सारे स्मॉल और मीडियम साइज़ के आपको फूड मैन्युफैक्चरर्स देखने को मिलेंगे, यानी कि छोटे और मीडियम साइज़ के जो फूड मैन्युफैक्चरर्स हैं ना, उनके पास में ऐसी कोई टेक्निकल एक्सपर्टीज़ है ही नहीं जो कि अपने प्रोडक्ट से इस ट्रांसफैट को रिमूव कर सकें। तो ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ऐसा डब्ल्यू एच ओ बताता है। दूसरा यहाँ पे बोला गया ट्रांसफैट अक्सर यूज़ किया जाता है फूड सर्विस में, रेस्टोरेंट के अंदर यहाँ पे आप देखोगे ज़्यादातर यूज़ होता हुआ ये नज़र आता है। देन एक और प्रॉब्लम है आज के समय पर, वो है जो कंज्यूमर है ना, कंज्यूमर की हैबिट बन चुकी है और कंज्यूमर का टेस्ट बदल चुका है, उनको जंक फूड और ये सारी चीज़ें ज़्यादा पसंद है और ये टेक्सचर जो ट्रांस फैट एसिड्स का तला भुना चीज़ों का जो टेक्सचर है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जिस जिस प्रोडक्ट के अंदर में ट्रांस फैट है उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लग रहा है लोगों को, तो लोग अपनी जो हैबिट है वो बना चुके हैं। हैबिट अब यहाँ पर चेंज करना थोड़ा सा मुश्किल हो चुका है लोगों का, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। लगता है ना पैकेट वाला खाना और ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन बाकी सारी चीज़ें घर का खाना बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये भी हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है, जिसके चक्कर में हम ट्रांस फैटी एसिड्स के कंजम्पशन को कम नहीं कर पा रहे हैं। I hope आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी मिल चुकी है। दूसरा, यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ ने ये बताया कि भारत कई सारे इनिशिएटिव चला रहा है, बहुत सारे इनिशिएटिव देखो हम लोग चला रहे हैं आज के समय पर इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए, बट अभी भी ये जो प्रॉब्लम है ये लगातार बनी हुई है। इंडिया की बात करें तो ईट राइट मूवमेंट चलाया गया। ईट राइट मूवमेंट को साल 2018 में लॉन्च किया था। ये जो प्रोग्राम है इसको दो पिलर्स पे बनाया गया था। इनका, इस पिलर का दो मेजर गोल थे, एक था ईट हेल्दी और दूसरा ईट सेफ। अच्छा खाओ और मतलब सेफ ईट करो, तो वो चीज़ यहाँ पर बात की गई थी ईट हेल् ईट राइट मूवमेंट के अंदर में। फिर उसके बाद में दूसरा इनिशिएटिव चलाया गया स्वच्छ भारत यात्रा करके, है ना। तो यहाँ पर एक ये पैन इंडिया साइक्लोथन था और यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया था ताकि हम लोग सिटीजन्स को एजुकेट कर सकें, उनको बता सकें फूड सेफ्टी के बारे में कि फूड सेफ्टी आखिरकार क्या होती है। आपको एक हेल्दी फूड खाना है, अपनी डाइट को हेल्दी डाइट को मेंटेन करके रखना है, ऐसा ना हो कुछ आप उल्टा सीधा खा रहे हो जो कि आपके बॉडी को काफ़ी नुकसान करे। फिर तीसरा एक और इनिशिएटिव चलाया गया था हेड हार्ट अटैक रिवाइंड करके, एक थर्टी सेकेंड का पब्लिक सर्विस अनाउंसमेंट था जिसको यहाँ पर चलाया गया था सत्रह लैंग्वेजेस के अंदर में अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर में। इसका ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यह था कि हम लोग लोगों को बता सकें कि आप ट्रांस फैट को कंज्यूम कर दो तो इससे क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्या क्या यहाँ पर आपकी हेल्थ को डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे ध्यान में रखना। दूसरा, जो हमारे पास में आ, पूरे फूड को देखने के लिए एक बॉडी है ना, food safety and standards authority of India, जिसको हम लोग F S S A I के नाम से जानते हैं, इन्होंने यहाँ पर ये बताया कि जितने भी फूड आइटम्स हैं, जितने भी फूड आइटम्स देखने को मिलते हैं उनमें साल 2022 के जनवरी से दो परसेंट से ज़्यादा ट्रांसफैट नहीं होना चाहिए, है ना। ये बात यहाँ पे एफ एस I ने भी बोली थी, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर ट्रांसफैट होगा तो कहीं ना कहीं बॉडी के लिए खतरनाक साबित हो जाएगा। तो ये आपने ट्रांसफैट के बारे में पढ़ा। अब आप देखो UPSC ने साल 2011 में इसी बेसिस पर एक प्रश्न पूछा था। प्रश्न क्या था, थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, लॉजिक लगाकर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। क्या बोला जा रहा है, एक कंपनी मार्केटिंग फूड प्रोडक्ट, एक कंपनी है वो किसी फूड प्रोडक्ट को मार्केट करती है, है ना, किसी फूड प्रोडक्ट को यहाँ पर उसका एडवर्टीजमेंट कर रही है सपोज। अब एडवर्टीजमेंट में उसने क्या बोला है कि ये जो आइटम है इसमें कोई भी ट्रांसफैट नहीं है। उसने क्या दिखाया, एक कंपनी ने अपना फूड प्रोडक्ट को एडवर्टाइज किया और एडवर्टाइज करते हुए बोला है कि हमारे सामान में कोई भी ट्रांसफैट नहीं है, बिल्कुल भी ट्रांसफैट नहीं है। तो इससे यहाँ पर कस्टमर्स के पास में क्या नोटिस जाता है या कस्टमर्स के पास में क्या लेसन जाता है, आपको ये बताना है। इस कैंपेन से यहाँ पर कस्टमर्स के पास में क्या बात जाती है आपको बताना है। ऑप्शन है, तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पर दिए गए हैं। पहला कि जो ये फूड प्रोडक्ट है ये हाइड्रोजिनेटेड ऑयल से नहीं बना हुआ है। दूसरा कि जो ये फूड प्रोडक्ट है ये किसी एनिमल फैट या ऑयल से नहीं बना हुआ है। तीसरा कि जो ये ऑयल है ना ये आपके लिए कोई भी हेल्थ के लिए ख़तरनाक नहीं है, आपको कोई भी हार्ट बीमारियाँ नहीं पैदा करेगा, आपके लिए कोई भी यहाँ पर हेल्थ को डैमेज नहीं करेगा। तो बताओ यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट थ्री सही है, क्योंकि एनिमल फैट ऑयल के बारे में अभी हमने पढ़ा नहीं है, ये फिर भी सही है ये फैट ऑयल। लेकिन आप यहाँ पर देखोगे जो फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट है ये दोनों गलत है, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया था कि कोई भी फूड प्रोडक्ट है ना, अगर वो हाइड्रोजनेटेड ऑयल से बना हुआ है तो उसमें ट्रांस फैट आपको देखने को मिलेगा। दूसरा यहाँ पर कि कोई ऐसा एक ऑयल है जो कि यहाँ पर यूज़ किया गया है, जैसे हाइड्रोजनेटेड ऑयल हो गया जिसमें ट्रांसफैट है, ये कहीं ना कहीं हमारी हार्ट हेल्थ को डैमेज कर देता है। तो यहाँ पर आप देखोगे इस क्वेश्चन में ये पूछा गया था, एक कंपनी अगर फूड प्रोडक्ट को एडवर्टाइज कर रही है और वो अपने आइटम को बोल रही है इसमें यहाँ पर कोई ट्रांसफैट नहीं है, तो इसकी इसका क्या संदेश जाता है? संदेश ये जाता है कि बिल्कुल सही बात है, ये हाइड्रोजनेटेड ऑयल से नहीं बना हुआ है। और थर्ड स्टेटमेंट भी सही है कि यहाँ पर ये जो ऑयल है ये बिल्कुल सेफ है, ये आपको कोई भी यहाँ पर बीमारियाँ पैदा नहीं करेगा, आपको कोई आपकी हार्ट हेल्थ वगैरह सब कुछ अच्छी रखेगा। तो इसलिए क्या हो जाता है इसका सही उत्तर, इसका सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा वन एंड थ्री। तो थोड़ा सा लॉजिक बेस था, अगर आपने ट्रांसफैट के बारे में पढ़ा होता तो डेफिनेटली यहाँ पर इसके बारे में आप लिख सकते थे। अभी मैंने आपको अनसैचुरेटेड, सैचुरेटेड ट्रांसफैट के बारे में पढ़ाया था, तो मैंने आपको एनिमल फैट के बारे में पढ़ाया था कि वो वाला फैट हम लोगों को कहाँ से मिलता है, ठीक है। तो ये था पर्टिकुलर एडिटोरियल। उसके बाद में एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर एक टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर एक छोटा सा यहाँ पर पिक्चर दिया गया है। तो इस पिक्चर में बस खाली इतनी बातें जान लो कि अभी तक, यानी कि ये जो वीडियो है ये आया है आपका 26 जनवरी को, तो 26 जनवरी तक रशिया यूक्रेन के वॉर में क्या हालात हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये जो है ना, ये हो गया इधर पूरा का पूरा यूक्रेन, जो मैं ये लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ ये पूरा का पूरा इधर यूक्रेन हो गया, और इसके इधर यहाँ पर रशिया हो गया। तो इसमें यह बताया गया कि अभी तक जो सिचुएशन है, सॉरी तेईस जनवरी 2023 तक जो सिचुएशन है वो क्या है कि हम लोग ये देख पा रहे हैं कि रशिया ने काफ़ी सारे एरियाज़ को कंट्रोल कर लिया है। जैसे ये वाले जो एरिया हैं, जहाँ पर एक सेकंड रुक जाओ, ये जो एरिया है जहाँ पर ये येलो कलर कर रहा हूँ, ये एरिया ना और ये वाला जो एरिया है ये सब यूक्रेन के हैं, लेकिन इन एरियाज़ को रशिया जो है वो 24 फरवरी 2022 से पहले ही पहले अपने कंट्रोल में ले, ले चुका है। इन एरियाज़ को 24 फरवरी 2022 से पहले कंट्रोल में ले चुका है। बाकी जो ये अभी यहाँ पर एरियाज़ आपको यूक्रेन के दिख रहे होंगे, ये एरियाज़ यहाँ पर रशिया के अभी के समय पर कंट्रोल में है, ठीक है ना। फिर उसके बाद में यहाँ पर ये सब में रशिया जो है एडवांस कर चुका है, धीरे धीरे आगे जो है वो बढ़ चुका है, ऐसी बात बताई जा रही है। दूसरा एक चीज़ और बताई गई कि अभी यहाँ पर जैसे कि मारूपोल नज़र आएगा, दोनतेक्स नज़र आएगा, ये जो आपको dot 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 red colour के दिख रहे हैं ना, ये डॉट क्या बताते हैं कि ये जो शहर है यहाँ पर, ये सारे शहर रशिया के कंट्रोल में है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको कुछ ग्रीन कलर के एरियाज़ भी दिख रहे होंगे, जैसे यहाँ पर ये ग्रीन दिख रहा होगा, ये ग्रीन दिख रहा होगा, ये क्या है, ये पहले रशिया ने कंट्रोल किया था लेकिन यूक्रेन ने वापस से रशिया से छीन लिया है, ठीक है। बाकी आपको ये ग्रीन कलर के यहाँ पर भी डॉट दिख रहे होंगे, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये सारे सारे डॉट दिख रहे हैं ग्रीन कलर के। यहाँ पर इसका मकसद क्या है, मतलब ये क्या बनाता है, ये क्या बताता है कि यहाँ पे अभी भारी भरकम लड़ाई चल रही है। तो ये हालात हैं, यानी कि इस पर्टिकुलर आर्टिकल में रशिया यूक्रेन के वॉर को लेकर एक छोटा सा पिक्चर दिया गया है। बताया गया है 23 जनवरी 2023 तक क्या हालात आपको देखने को मिलेंगे। वो हालात मैंने आपको बता दिए हैं कि कई सारे एरिया अभी भी यहाँ पर रशिया ने कब्जा रखे हैं। कुछ एरिया 24 फरवरी 2022 से पहले कब्जा लिए थे, जैसे क्रीमिया को 2014 में यहाँ पर कब्जा लिया था। उसके बाद कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जो कि यहाँ पर यूक्रेन वापस से ले चुका है, वापस से छीन चुका है रशिया से, और कुछ एरियाज़ में अभी भारी भरकम लड़ाई चल रही है। वो बातें यहाँ पर इसमें बताई गई हैं। तो अभी एग्जामिनेशन के लिए कुछ ऐसा खास नहीं है, इतनी सी बात यहाँ पे ध्यान में रखनी है। यह था हमारा आज का पर्टिकुलर एडिटोरियल। बाकी यार एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो 412 जो गैलेंट्री अवार्ड्स हैं और जो दूसरे डिफेंस डेकोरेशन अवार्ड्स आपको देखने को मिलेंगे वो अनाउंस कर दिए गए हैं। तो आज रिपब्लिक डे के अवसर पर यहाँ पर इसका अनाउंसमेंट होगा। यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि जो ये गैलेंट्री अवार्ड्स, आपको पता होगा कल ही मैंने आपको गैलेंट्री अवार्ड्स के बारे में पढ़ाया था, ठीक है ना। तो ये जो गैलेंट्री अवार्ड्स हैं ये अब की बार रिपब्लिक डे पर दिए जाने वाले हैं। यहाँ पर छः कीर्ति चक्र, पंद्रह शौर्य चक्र, 93 सेना मेडल, सात वायु मेडल, वायुसेना मेडल, इस प्रकार से यहाँ पर 412 गैलेंट्री अवार्ड्स हम लोग देने वाले हैं। ये बात यहाँ पे बताई गई है। हमारे अलग अलग जो ऑफिसर्स हैं, हमारे जो डिफेंस ऑफिसर्स हैं, आर्मी ऑफिसर्स हैं, नेवी के ऑफिसर्स हैं, है ना, उसके बाद में हमारे एयरफोर्स के ऑफिसर्स हैं, उन सबको यहाँ पे अवार्ड दिए जाएंगे। तो जब भी हम गैलेंट्री अवार्ड्स की बात करते हैं तो आप थोड़ा डिस्कस करते हैं। गैलेंट्री अवार्ड्स में आपको दो प्रकार के अवार्ड्स देखने को मिलते हैं। एक तो होता है war time highest gallantry award और एक होता है यहाँ पर कौन सा, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ, और एक होता है हमारा peace time highest gallantry award. तो war time highest gallantry award में कौन कौन से अवार्ड आते हैं? परमवीर चक्र, महावीर चक्र और साथ ही साथ में वीर चक्र। ये हमारे वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड्स हैं, ठीक है ना। फिर उसके बाद में जो पीस टाइम वाले अवार्ड्स हैं वो कौन कौन से हैं? उसमें आता है अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र। फिर उसके बाद में कुछ और दूसरे मेडल्स भी हुए हैं, दूसरे मेडल जैसे सेना मेडल, नौसेना मेडल और वायुसेना मेडल। ये सारे अवार्ड्स के नाम ध्यान रख सकते हो। ये अवार्ड्स यहाँ पर दिए जाते हैं और 26 जनवरी के अवसर पर यहाँ पर दिए जाते हैं और अब की बार भी यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो अवार्ड्स किस किस को दिए गए हैं वो नाम आपको देखने को मिलेगा, कितने कितने अवार्ड्स किस किस कैटेगरी में दिए गए हैं। जैसे 93 सेना मेडल्स हैं, 15 शौर्य चक्र का अनाउंसमेंट हो चुका है, एक नौसेना मेडल का अनाउंसमेंट हो चुका है। फिर उसके बाद में फिर यहाँ पर आप देख पाओगे ऐसे अलग अलग जो है वो दे रखे हैं, 50 सेना मेडल का अनाउंसमेंट हो चुका है। तो ये मेडल्स के नाम नाम ध्यान रखना जो कि मैंने आपको बताएं, वॉर टाइम कौन से हैं और जो पीस टाइम कौन से हैं वो यहाँ पर ध्यान रखना। बाकी आज के सेशन को हम यहाँ पर एंड करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पीछे का वॉइस है ना, बैकग्राउंड वॉइस, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, अब और ज़्यादा बढ़ेगा, तो हम वीडियो को समाप्त कर रहे हैं। वैसे हमने सभी डिस्कशन कर लिया है, लेकिन एक आध आर्टिकल और हैं, जैसे Editorial में एक आध आर्टिकल हैं जिसका मैं डिस्कशन आपके साथ में कल करूँगा। कल फ्राइडे है, फ्राइडे में आर्टिकल कम ही आते हैं आपको पता है, और सैटरडे में भी कम आते हैं आर्टिकल। तो आने वाले तीन दिन हमारे थोड़े थोड़े खाली रहेंगे, डिस्कशन चलता रहेगा, आपको सारी चीज़ें बताते हुए चलेंगे। वैसे कोई आपका, जैसे मैं पहले ही बोलता हूँ, बोल चुका हूँ, इंपॉर्टेंट छूटेगा नहीं, तो वैसे इंपॉर्टेंट आपका छूटता नहीं है। अब पहले हम लोग अपने प्रीलिम्स के सवाल को देख लेते हैं। तो आज का प्रीलिम्स का सवाल क्या है? आज का प्रीलिम्स का सवाल बोलता है, कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के समय में कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने फ्री इंडिया लीजन नाम की जो आर्मी इसको खड़ा किया था? तो इसका सही उत्तर है option number C Subhash Chandra Bose, ठीक है ना। तो यह ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने यहाँ पर फ्री इंडियन लीजन एक आर्मी को यहाँ पे खड़ा किया था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के समय में। तो C is the correct answer. Now मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। बाकी एक आध Editorial है, ठीक है ना, उसको मैं कल डिस्कस करूँगा, क्योंकि आज यहाँ पे जो वीडियो ऑलरेडी लेट भी हो चुका है और मैंने आपको बताया जो पीछे वॉइस है वो काफ़ी ज़्यादा आ रही है। और देखो यार, वीडियो लेट होने का पीछे का एक और बहुत बड़ा रीज़न है कि हमारा जो Newspaper है ना वो काफ़ी लेट आता है। आज Newspaper आप विश्वास नहीं करोगे, साढ़े पाँच से ज़्यादा छः बज गए थे लगभग, पाँच पचास से ज़्यादा टाइम हो गया था, लेकिन वो Newspaper पब्लिश नहीं हुआ था, है ना। तो मैं अपनी कोशिश खुद करता हूँ कि जल्दी अपलोड हो जाए, बट यहाँ पे जब Newspaper नहीं होगा तो फिर वीडियो कैसे बना पाऊँगा मैं, है ना। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ रही होगी। चलो फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।